जी हाँ, नमस्कार, आप सभी का एजुकेशन Knowledge TV पर हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी सुबह सुबह ही, जी हाँ, बहुत ही बड़ी घोषणा, चार नई योजना लागू कर दी है हरियाणा में। दीपावली पर मिलेगा आपको इन योजनाओं का लाभ। अगर आप हरियाणा से हैं, चाहे आप गांव से हैं, चाहे आप शहर से हैं, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लें। आप सभी के लिए आ गई है बहुत ही जबरदस्त खुशखबरी भाई। चाहे आप महिला हैं, चाहे आप पुरुष हैं, चाहे आप छात्र हैं, चाहे आप गरीब परिवार से हैं, चाहे मिडिल क्लास परिवार से हैं, आपको बताऊंगा नायब सैनी की सरकार यानी कि तीसरी बार जो कि भाजपा की सरकार हरियाणा में बनी है, आपको दीपावली पर क्या लाभ देने जा रही है। उससे पहले आप YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, वह इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। वही आपको मैं बता दूं, हमारे एक सब्सक्राइबर को एक स्मार्टफोन भी उपलब्ध कराया जा रहा है हमारे YouTube चैनल की तरफ से। जो भी इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक करेगा, पांच लोगों तक वीडियो को शेयर करेगा, उस एक सब्सक्राइबर को हम अपने उस सब्सक्राइबर को एक स्मार्टफोन देंगे। आने वाले दीपावली वाले दिन हम उसका नाम अनाउंस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जिनके पास पीला और गुलाबी राशन कार्ड बना हुआ है और हरियाणा से है, चाहे गांव से है, चाहे शहर से है भाई, उनके लिए बड़ी इंफॉर्मेशन है। नायब सिंह सैनी ने सुबह सुबह ही ऐलान करते हुए कहा है कि जिनके पास बीपीएल का राशन कार्ड बना हुआ है वो परिवार हर घर गृहिणी योजना पोर्टल पर जाएं और LPG गैस सिलेंडर के लिए अप्लाई कर दे भाई। पाँच सौ रुपये में आपको दीपावली पर LPG गैस सिलेंडर देने की शुरुआत की जा रही है। आपको बता दें, लंबे समय से इस योजना को धरातल पर हरियाणा सरकार ने उतारा है। और भाई बड़ी जानकारी ये दे दें कि आपको दीपावली पर ही इसका जो लाभ है अब वो दिया जाएगा, यानी कि दीपावली से ये जो लाभ देना है ये शुरू किया जा रहा है और आगे नॉन स्टॉप चलता रहेगा, यानी कि विकास लगातार अब हरियाणा में होता रहेगा। वही आपको मैं बता दूं, जिनके पास LPG का गैस सिलेंडर है ही नहीं, उनके लिए भी खुशखबरी है, उनको मात्र पंद्रह दिन के अंदर LPG गैस सिलेंडर मिलेगा। अब उज्ज्वला योजना के तहत आप आवेदन करें, मात्र पंद्रह दिन के अंदर आपको गैस का चूल्हा और गैस सिलेंडर जो है वो आपके घर खुद कंपनी पहुंचाने का काम करेगी। आपको कंपनी में भी जाने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन ही आवेदन कर सकते हैं। वहीं जितनी भी महिला है उन सभी के लिए खुशखबरी है, आने वाली दीपावली से पहले ही एक पोर्टल तैयार किया जा रहा है हरियाणा में। उस पोर्टल के माध्यम से आप आवेदन करें, जिसकी भी उम्र 18 वर्ष से ज़्यादा और 60 वर्ष से कम है।
ऐसी सभी महिलाओं को हरियाणा सरकार देने जा रही है। अब हरियाणा में लाडो लक्ष्मी योजना का फायदा इक्कीस सौ रुपये की राशि अब उन महिलाओं को दी जाएगी जो कि लाडो लक्ष्मी योजना के लिए आवेदन करने वाली है। वहीं विधानसभा चुनाव में लगातार यही मुद्दा गूंजा था कि बीजेपी की सरकार जब बनेगी तो लाडो लक्ष्मी योजना को लागू कर पाएगी या नहीं, लेकिन अभी ऐलान कर दिया गया है कि आपको दीपावली पर ही इस योजना का लाभ दिया जा सकता है। वहीं आपको मैं बता दूं, जिनके पास पीला और गुलाबी राशन कार्ड बना हुआ है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना से हरियाणा में अन्न लेते हैं, ऐसे सभी परिवारों को अब हरियाणा में नया जो अन्न है वो तो दिया ही जाएगा, उसके साथ साथ अब हरियाणा सरकार अब आपको सरसों का तेल व चीनी भी और सस्ते दामों पर उपलब्ध कराएगी। यानी कि आपको चीनी के लिए जहां तेरह रुपये खर्च करने पड़ते थे, अब आपको मात्र दस रुपये ही खर्च करने पड़ेंगे। वहीं सरसों के तेल की बात करें तो सरसों के तेल के लिए आपको जहां चालीस रुपये खर्च करने पड़ते थे, अब आपको मात्र बीस रुपये ही खर्च करने पड़ेंगे। वहीं हम बात करें, जी हाँ, आपके परिवार में अगर लड़की है और वो कॉलेज में जाती है, कॉलेज में पढ़ाई करती है, जिनके भी परिवार की पारिवारिक वार्षिक आय एक लाख अस्सी हजार रुपए तक है, कॉलेज में जाने वाली प्रत्येक छात्रा को हरियाणा सरकार देने जा रही है स्कूटी योजना का लाभ। तो स्कूटी योजना के लिए आप आवेदन करवाएं अपनी लड़की का, या अगर आप खुद लड़की है तो आप आवेदन करें, आपको हरियाणा सरकार पिचहत्तर हजार रुपए की जो स्कूटी है वो देने का काम कर रही है। आपको बता दें, इसके लिए ऑनलाइन आवेदन भी मांग लिए गए हैं। ऑनलाइन तरीके से आप आवेदन करें और आपको स्कूटी योजना का जो लाभ है वो हरियाणा में दे दिया जाएगा। बुजुर्गों के लिए बड़ी खबर है, जितने भी बुजुर्ग हैं हरियाणा में उन सभी के लिए बड़ी इंफॉर्मेशन है हरियाणा में। अब आपको बता दूं, आपकी जो, जो आपको पेंशन दी जाती है हरियाणा में, बुढ़ापा पेंशन, जी हाँ, आने वाले नवंबर के महीने में यानी कि एक नवंबर को हरियाणा दिवस है और हरियाणा दिवस का अब आपको फायदा आपको मिलेगा। हरियाणा दिवस पर अब नायब सिंह सैनी की सरकार, हरियाणा सरकार आपको अब ढाई सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ हरियाणा में जो पेंशन है वो आपको देगी। आपको बता दो, इसको लेकर अभी कैबिनेट की एक और मीटिंग होने वाली है। कैबिनेट की जैसे ही मीटिंग होगी उसमें इस योजना को लेकर बड़ा जो फ़ायदा है वो गरीब परिवारों को, बुज़ुर्गों को देने का काम हरियाणा सरकार करने जा रही है। वही आपको मैं बता दूं, जिन्होंने भी अपना हैप्पी कार्ड बनवा रखा है हरियाणा में, तकरीबन 20 लाख परिवारों ने हैप्पी कार्ड बनवाया था भाई। आने वाले अब दीपावली पर आपको हैप्पी कार्ड का डबल फ़ायदा देखने को मिलेगा। जी हाँ, जिन परिवारों ने बनवा रखा है हैप्पी कार्ड, उनको एक हज़ार नहीं, अब तकरीबन दो हज़ार किलोमीटर तक का सफ़र करने को मिल सकता है। हरियाणा सरकार इसको लेकर अब चरणबद्ध तरीके से काम कर रही है। आपको अब 2000 किलोमीटर तक हरियाणा में फ्री में सफ़र करने का जो लाभ है वो हरियाणा में दिया जा सकता है। वहीं हम बात करेंगे, एक और बड़ी इंफॉर्मेशन आ रही है। जी हाँ, आपको बता दें, किसानों के लिए, किसान भाइयों के लिए, जैसा कि पहले भी किसानों का जो कर्जा था वो हरियाणा सरकार ने माफ़ किया था। अभी मिली जानकारी के अनुसार आने वाले हरियाणा दिवस पर हरियाणा के मुख्यमंत्री एक बार फिर से किसानों का लाखों करोड़ों रुपए का कर्जा जो है वो माफ़ कर सकते हैं। यानी कि हम बात करें, कर्जा भी माफ़ होगा, दो हज़ार रुपये की किस्त भी आपके बैंक में डाली जाएगी, यानी कि किसान सम्मान निधि का जो पैसा है वो भी आपको मिलने जा रहा है। आगे भी काफ़ी सारी योजनाओं की जानकारी आती रहेगी हरियाणा से संबंधित। आप बने रहें यूट्यूब चैनल के साथ, सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को भी लाइक करें, सभी के साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।